नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है Harshit Dwivedi. लक्ष्मीकांत के पार्ट 118 में मैं आपका स्वागत करता हूं। पार्ट 118 का टाइटल आपको नजर आ रहा है दो इंपॉर्टेंट फाइनेंशियल कमिटीज। देखिए, स्टैंडिंग कमेटी के तीन पार्ट बताए थे मैंने आपको, उसमें फाइनेंशियल कमिटीज थी। फाइनेंशियल कमेटी में हम Public Accounts Committee के काम को और एस्टिमेट्स कमेटी के काम को हम लोग इस वीडियो में समझने की कोशिश करेंगे। जितनी भी पार्लियामेंट्री कमिटीज हैं उनके क्लासिफिकेशन को अगर आपको देखना है तो आप मेरी पिछली वीडियो जाके देखिए, वहां पे आपको इसकी क्लासिफिकेशन को मैंने ढंग से समझा रखा है। आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, ये किताब आप खरीद लीजिए, जरूरी है आपके लिए। नीचे लिंक दिया हुआ है, आप वहां से भी खरीद सकते हैं। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं, साथ साथ कुछ और वीडियोस का एक्सेस आपको मिल जाएगा। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लीजिए, वहां पे आपकी ज्वाइन क्वेरीज का जवाब दूंगा। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको लेक्चर्स की नोटिफिकेशन, चूंकि देखिए यूट्यूब हर वीडियो की नोटिफिकेशन नहीं देता है, साथ साथ जितने भी करंट अफेयर्स की वीडियोस मैं बनाता हूं उनकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं Public Accounts Committee के बारे में। Public Accounts Committee को पहली बार सेटअप किया गया 1921 में। किसके अंदर? Under the provisions of Government of India Act of 1919। याद है ना, मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म्स 1919। वर्ल्ड वॉर खत्म हुआ था, first world war. First world war के बाद अंग्रेजों ने पपलू दिया था कि ठीक है हम आपको कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स देंगे। कोई कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स नहीं दिए, उल्लू बना दिया। गांधी जी ने बाद में नॉन कॉपरेशन मूवमेंट लॉन्च किया। स्पेक्ट्रम में बहुत ढंग से मैंने आपको ये सारी चीजें बता रखी हैं, तो अगर आप मेरी स्पेक्ट्रम की वीडियोस नहीं देख रहे हैं तो वो भी देख लीजिए, आपके नॉलेज पढ़ाई के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है और आपको इंटरेस्टिंग लगेंगी उसलिए भी इंपॉर्टेंट है। क्योंकि देखिए एक्स्ट्रा नॉलेज काम की ही होती है। हालांकि इंडिया की एक प्रॉब्लम है कि यहाँ पे लोग नॉलेज सिर्फ एग्जाम्स के लिए लेते हैं, नॉर्मल कोर्स में उनको टिकटॉक और यूट्यूब ही पसंद आता है, बट चलिए ठीक है, वो एक अलग चीज़ है। तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919 1919 के अंदर बना दिस कमेटी 1921 में। कौन सी? Public Accounts Committee. तब से Public Accounts Committee है। अभी के लिए अगर आप Public Accounts Committee की मेंबरशिप देखोगे तो इसमें है 22 मेंबर्स, जिसमें 15 आते हैं लोकसभा के और 7 आते हैं राज्यसभा से। तो basically this is a joint committee. जो मेंबर्स होते हैं Public Accounts Committee के, उनको कौन इलेक्ट करता है? तो पार्लियामेंट ही इलेक्ट करता है। देखिए दोस्तों है क्या, Public Accounts Committee में 15 मेंबर्स हैं, तो जो 15 मेंबर्स है लोकसभा के, वो लोकसभा अपने अंदर से चुन के भेजेगा। जो 7 मेंबर है राज्यसभा के, वो राज्यसभा अपने अंदर से चुन के भेजेगा। उन मेंबर्स को चुना जाएगा according to the principle of proportional representation by means of single transferable vote. कैसे, मैं आपको बताता हूं। पिछली वीडियो में मैंने आपको हल्का फुल्का आइडिया बताया था। मान लीजिए राज्यसभा के अंदर से 7 सीटें चुनी जानी है। अभी 7 सीटों में 3 पॉलिटिकल पार्टीज मान लीजिए राज्यसभा में प्रोमिनेंट है, तो मान लीजिए एक हो गई पार्टी ए, दूसरी हो गई पार्टी बी, तीसरी हो गई पार्टी सी। पार्टी ए के पास कुछ सीटें होंगी राज्यसभा के अंदर, पार्टी बी के पास कुछ सीटें होंगी राज्यसभा के अंदर, पार्टी सी के पास कुछ सीटें होंगी।
अब मान लीजिए यही तीन पार्टीज है, वैसे तो बहुत सी पॉलिटिकल पार्टीज होती हैं और वो एक्सचेंज कर करके राज्यसभा की सीटों पर बैठती हैं, लेकिन मान लीजिए ये तीन पार्टीज हैं। अब ये तीन पार्टी इन सात सीटों को अपने आसपास में बांटेंगी, क्योंकि राज्यसभा में से सात रिप्रेजेंटेटिव्स को जाना है Public Accounts Committee में, और Public Accounts Committee बहुत इंपॉर्टेंट है। क्यों इंपॉर्टेंट है वो थोड़ी देर में समझाता हूं। तो यहां पे वोटिंग होगी और ये वोटिंग में मेंबर्स अपने अंदर से अपनी पॉलिटिकल पार्टी की जो रिस्पेक्टिव मेजॉरिटी है उसके हिसाब से अपने आप को रिप्रेजेंटेशन देंगे राज्यसभा के अंदर। राज्यसभा से ये जो Public Accounts Committee में लोग जाएंगे, तो ये जो सात सीटें हैं राज्यसभा की Public Accounts Committee में, ये सात सीटें राज्यसभा की पॉलिटिकल पार्टी के अंदर इस हिसाब से बटेंगी जिस हिसाब से राज्यसभा में अलग-अलग पॉलिटिकल पार्टी के मेंबर हैं। इसीलिए मैंने आपको समझाया था proportional representation by single transferable vote. Proportional representation by single transferable vote हमारे जो लोकसभा के इलेक्शन होते हैं उसमें नहीं होता है। लोकसभा में जो मेजोरिटी पे आ गया वो बन जाएगा MP. Proportional representation by single transferable vote में क्या होता है कि सब लोगों ने मिलकर वोट डाला, तो सारी पॉलिटिकल पार्टी के लिए वोट किया गया, पॉलिटिकल पार्टी के हिसाब से वोट किया गया, और जितनी टोटल सीटें हैं उन्होंने उनको जिस जिस पॉलिटिकल पार्टी को जितने वोट मिले उस प्रोपोर्शन में बांट दिया गया। तो मान लीजिए proportional representation by single transferable vote यही होता है कि सौ सीटें हैं किसी एक जगह पे और इस सीट के लिए दो पॉलिटिकल पार्टीज लड़ रही हैं, बीजेपी कांग्रेस, या मान लीजिए एक और जोड़ दीजिए जनता दल यूनाइटेड, तो तीन पॉलिटिकल पार्टीज लड़ रही हैं। और मान लीजिए रेशियो है four is to four is to two, यानी इन सौ सीटों के लिए मान लीजिए जो वोट पड़े वो चार इस टू चार इस टू दो के रेशियो में पड़े, तो ऑब्वियस सी बात है चालीस सीटें बीजेपी के पास चली जाएंगी, चालीस सीटें कांग्रेस के पास चली जाएंगी और बीस सीटें जनता दल यूनाइटेड के पास चली जाएंगी। तो ये होता है proportional representation by single transferable vote, यानी कि ओवरऑल टोटल नंबर ऑफ सीटों के लिए इलेक्शन हुए, उन इलेक्शंस में से बीजेपी को जितने प्रपोर्शन वोट मिले उतने प्रपोर्शन की सीटें बीजेपी की, कांग्रेस को जितने प्रपोर्शन का वोट मिले उतने प्रपोर्शन की सीटें कांग्रेस के लिए, और जनता दल यूनाइटेड को जितने प्रपोर्शन के वोट मिले उतने प्रपोर्शन की सीटें उसके लिए। हमारी कॉन्स्टिट्यूएंसी की जो इलेक्शन होते हैं लोकसभा के, उसमें ये सिस्टम नहीं चलता है, बट प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, वाइस प्रेसिडेंट के इलेक्शन में, ये Public Accounts Committee की मेंबरशिप के इलेक्शन में इस तरीके का सिस्टम चलता है। ठीक है, समझ में आ गया होगा आई होप आपको। हर साल पार्लियामेंट Public Accounts Committee के मेंबर्स को चुनता है, लोकसभा अपने पंद्रह मेंबर को चुनेगा, राज्यसभा अपने सात मेंबर को चुनेगा। और इसीलिए आप देखिए कि पांच साल में से हर साल मेंबर चुने जा रहे हैं, तो हर साल के बाद कुछ और पॉलिटिकल पार्टीज को भी रिप्रेजेंटेशन मिलेगा। तो आप समझ सकते हो राज्यसभा में बहुत सारी पॉलिटिकल पार्टी का रिप्रेजेंटेशन है, सीटें सात हैं, तो एक साल में जो अपॉइंटमेंट होंगे वो सारी पॉलिटिकल पार्टी को नहीं रिप्रेजेंट करेंगे। तो जो पॉलिटिकल पार्टी पहले साल में नहीं रिप्रेजेंट हुए, दूसरे साल जब Public Accounts Committee के मेंबर अपॉइंट किए जाएंगे तो वहां के पॉलिटिकल पार्टी के आ जाएंगे।
एक और खास बात, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का कोई मेंबर मेंबर नहीं बन सकता Public Accounts Committee का। तो अगर कोई मेंबर काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का मेंबर है तो वो Public Accounts Committee का मेंबर नहीं हो सकता। Public Accounts Committee के अंदर जो चेयरमैन है उसको कौन अपॉइंट करेगा, तो उसको स्पीकर अपॉइंट करेगा। 1966 और 67 तक ऐसा होता था कि इस कमेटी का चेयरमैन होता था रूलिंग पार्टी का, लेकिन 1967 से एक ऐसा कन्वेंशन आया है कि Public Accounts Committee का जो चेयरमैन होता है वो अपोजिशन पार्टी का होता है। क्यों? क्योंकि Public Accounts Committee से ज्यादा जो इंपॉर्टेंट कमेटी है एस्टिमेट कमेटी, एस्टिमेट कमेटी का जो चेयरमैन होता, चेयरपर्सन होता है वो होता है रूलिंग पार्टी का। तो ये बोला गया कि चलो भाई एस्टिमेट कमेटी के चेयरमैन को आप हमेशा रूलिंग पार्टी से अपॉइंट करते हो, तो कम से कम Public Accounts Committee के चेयरपर्सन को तो अपोजिशन पार्टी से अपॉइंट करो। तो 1966-67 के कन्वेंशन के हिसाब से हमेशा अपोजिशन पार्टी का होता है Public Accounts Committee का चेयरमैन और एस्टिमेट कमेटी का चेयरमैन होता है रूलिंग पार्टी से। अब एक लाइन में अगर समझा जाए कि ये Public Accounts Committee करती क्या है, तो Public Accounts Committee examine करती है annual audit reports of the comptroller and auditor general of India. आपको पता है CAG, comptroller and auditor general. अभी हमारा कैग कॉम्प्ट्रोलर तो है नहीं, कॉम्प्ट्रोलर मतलब पैसा इशू करने की ताकत। हमारा जो कैग है वो केवल ऑडिटर है, तो पैसा खत्म होने के बाद पैसा सही खत्म हुआ, पैसा गलत खत्म हुआ, इस चीज का रिपोर्ट देता है कैग। अभी ये रिपोर्ट पार्लियामेंट में प्रेजेंट की जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। जब कैग अपनी रिपोर्ट को सबमिट करता है तो तीन रिपोर्ट सबमिट होती हैं। एक होती है audit report on appropriation account, एक होती है audit report on finance account, एक होती है audit report on public undertakings. ये पहली जो दो रिपोर्टें हैं ना, audit report on appropriation account और audit report on finance account, ये दो रिपोर्टें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। मैं बताता हूं क्यों। जब मैंने आपको बजट समझाया था, एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट समझाया था, तब मैंने आपको अप्रोप्रिएशन बिल के बारे में बताया था। और अप्रोप्रिएशन बिल में मैंने आपको यह बताया था कि फाइनली एक अप्रोप्रिएशन बिल पास होगा और इस बिल के थ्रू जो पैसा है वो कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकाल लेगी हमारी सरकार। तो अप्रोप्रिएशन बिल के थ्रू जो भी एक्सपेंडिचर होता है उसको कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से निकाल लिया जाता है। सेम टाइम पे एक फाइनेंस बिल भी पास होता है। उस फाइनेंस बिल के थ्रू जो इनकम साइड होती है, यानी पैसा आएगा कैसे, तो इनकम टैक्स में कोई चेंज करना है, कॉर्पोरेट टैक्स में कोई चेंज करना है, जीएसटी में चेंज करना है, वो फाइनेंस बिल से होगा। तो अप्रोप्रिएशन बिल और फाइनेंस बिल दोनों समझाए मैंने। अभी अप्रोप्रिएशन बिल के थ्रू जो पैसा निकला उसका खर्चा आता है अप्रोप्रिएशन अकाउंट में, और अप्रोप्रिएशन अकाउंट की ऑडिटिंग करता है कैग, और वो ऑडिटिंग की रिपोर्ट होती है audit report on appropriation account. Similarly finance account का जो ऑडिट करता है कैग, उसकी रिपोर्ट बोलते हैं audit report on finance account. ये जो Public Accounts Committee होती है ना, बहुत सीवियरली एग्जामिन करती है audit report on appropriation account को और audit report on finance account को। चूंकि इस कमेटी का जो चेयरमैन होता है वो होता है अपोजिशन पार्टी का, और अपोजिशन पार्टी का चेयरमैन इसलिए बनाया गया है ताकि खर्चा होने के बाद भी सरकार से सवाल पूछे जा सकें कि आपने जो अप्रोप्रिएशन किया और जो फाइनेंस अकाउंट के अंदर जो भी पैसे का इधर उधर किया वो किस बेसिस पे किया, सही किया, गलत किया, सच्चा किया, झूठा किया। और जब यहां पे ये public account committee public expenditure को देखती है तो केवल ये नहीं देखती कि लीगली पैसा खर्च हुआ है कि नहीं हुआ है, क्योंकि लीगली तो पैसा खत्म हुआ ही होगा, ऑब्वियस ही बात है। कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया से अप्रोप्रिएशन बिल को पास करने के बाद ही सरकार ने खर्चा निकाला है। अब लीगल पॉइंट में आपको यह भी देखना है कि जिस हेड के लिए पैसा निकाला है उस हेड के लिए खत्म हुआ है कि नहीं हुआ है। मैंने बजट के समय आपको बताया था कि भाई अगर पैसा हेल्थ मिनिस्ट्री के लिए हुआ है तो हेल्थ मिनिस्ट्री के लिए खर्च होना चाहिए, और अगर हेल्थ मिनिस्ट्री से पैसा निकाल के डिफेंस मिनिस्ट्री में डालना है बजट में तो उसके लिए फिर से आपको बिल पास कराना पड़ेगा लोकसभा से, या at the end of the financial year pass कराना पड़ेगा। तो पहली बात तो लीगल एक्सपेंडिचर कि जो भी सरकार ने खर्चा किया है सही किया गलत किया, सही तरीके से किया या गलत तरीके से किया, यह देखा जाएगा। Plus also from the point of view of economy, prudence, wisdom and propriety. मतलब कि जो पैसा सरकार ने खत्म कर दिया, क्या पैसा सरकार ने सही खत्म किया, क्या पैसा सरकार ने प्रॉपर तरीके से खत्म किया? तो इसमें यह चीज शामिल हो सकती है। मान लीजिए मैं आपको एक हैफाजर्ड एग्जांपल देता हूं कि मान लीजिए कल की डेट में काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स का कोई एक छोटा सा जत्था बहुत लंबे फॉरेन टूर पे जाए और वहां पे इंपॉर्टेंट काम करने की बजाय किसी रिजॉर्ट में कुछ महीने बिता के आए और उसमें 100-200 करोड़ रुपए खत्म हो जाए, तो क्या पॉइंट आउट कर देगा। ऐसे ही मेंबर ऑफ पार्लियामेंट की एक टीम गई थी यूरोप में यह स्टडी करने के लिए कि हिंदी का प्रमोशन कैसे किया। सोचिए, पार्लियामेंट के मेंबर्स यूरोप जा रहे हैं और यूरोप के कल्चर को जाके स्टडी कर रहे हैं और ये पता करने की कोशिश कर रहे हैं कि हम हिंदी भाषा का इंप्रूवमेंट कैसे करें। उसमें 70-80 करोड़ रुपया खत्म हो गया। कैग ने बोला क्या मजाक कर रहे हो भाई, तुम हिंदी भाषा के इंप्रूवमेंट के लिए फॉरेन जा रहे हो और वहां 70-80 करोड़ रुपए फूक के वापस आ रहे हो, ये तो वेस्टफुल एक्सपेंडिचर है। तो मतलब कि सबसे पहले तो कैग को यह रिस्पॉन्सिबिलिटी दी गई है कि कैग पहले तो यह देखेगा कि लीगली खर्चा हुआ है कि नहीं हुआ है। अभी रिसेंटली अगर आपने मेरी करंट अफेयर्स की वीडियोस देखी है, एडिटोरियल्स की, और आपकी जो मैं डेली करंट बनाता हूँ इंडिविजुअल वीडियोस भी अगर आपने देखी हो, तो कैग ने रिसेंटली सरकार की एक गलती पॉइंट आउट की थी। क्या गलती पॉइंट आउट की थी सरकार ने? कि भाई देखिए, सेस के थ्रू जो पैसा आता है वो किसी एक प्रॉपर उसके लिए जो डेडिकेटेड फंड है उसमें जाता है। तो अगर जीएसटी सेस से, जीएसटी कंपनसेशन सेस से पैसा आया तो वो जीएसटी कंपनसेशन फंड में गया। अभी जीएसटी कंपनसेशन फंड में गया तो वो स्पेसिफिकली एक इश्यू के लिए रखा गया है, यानी कि स्टेट्स को पैसा देना है, ठीक है, कंपनसेट करना है, जीएसटी लगाया गया तो उनके टैक्सेस चले गए, उनके लिए कंपनसेट करना है, सिर्फ एक इस स्पेसिफिक पर्पस के लिए सेस लाया गया है। तो इस सेस को वापस कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया में डाल के किसी और जगह पे खर्च नहीं किया जा सकता है, बट सरकार ने किया है। तो ये चीज किसने पॉइंट आउट की? कैग ने पॉइंट आउट की। वो अलग बात है कि कैग सिर्फ पॉइंट आउट कर सकता है, सरकार के खिलाफ एक्शन नहीं ले सकता। और at the same time public account committee सिर्फ पॉइंट आउट कर सकती है, बट सरकार के खिलाफ एक्शन नहीं ले सकती है। तो आप क्या कह सकते हो कि ये कैग टूथलेस बॉडी है, public account committee toothless body है? एक तरीके से टूथलेस है, एक तरीके से टूथलेस नहीं है। भले ही कैग ने पॉइंट आउट कर दिया कि सरकार ने गलत तरीके से पैसा खत्म किया है, बट कैग कुछ कर नहीं पाया। भले ही पब्लिक अकाउंट कमेटी कल को खड़े होकर पार्लियामेंट में सरकार से बोले कि आपने पैसा गलत तरीके से खत्म किया, बट वो कुछ कर नहीं सकते क्योंकि पैसा ऑलरेडी खत्म हो चुका है। लेकिन सरकार के ऊपर प्रेशर पड़ता है, देश के लोगों को पता चलता है कि भाई कुछ गलतियां कर रही है सरकार, और जब देश के लोगों को यह पता चलेगा तो एक पब्लिक ओपिनियन बनेगा, और वो पब्लिक ओपिनियन जब पांच साल बाद वोटिंग होती है वहां निकल के सामने आएगा। तो जो कैग का व्यू पॉइंट है और ये जो पब्लिक अकाउंट कमेटी का व्यू पॉइंट, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए पब्लिक अकाउंट कमेटी जो ऑडिट करता है ना, ये देखने के लिए सरकार ने वेस्टफुल एक्सपेंडिचर तो नहीं किया है, सरकार ने करप्शन तो नहीं किया, एक्स्ट्रावेगेंस तो नहीं किया है, इनएफिशिएंसी तो नहीं की है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। This is very important. इससे देश के लोगों को पता चलता है सरकार कैसे काम कर रही है। तो भैया कमेटी क्या फंक्शन करेगी? पब्लिक अकाउंट कमेटी भैया audit report on appropriation account और audit report on finance account, इनको खंगालेगी पब्लिक अकाउंट कमेटी, ठीक है। उसके बाद भाई कुछ हद तक audit report on public undertakings, इसको भी खंगालेगी। इसके ऊपर मैं थोड़ी देर में आता हूं। तो भैया सीधी सीधी बात है कि जितना पैसा खत्म हुआ आपका टोटल एक्सपेंडिचर और जो उस एक्सपेंडिचर के लिए पैसा आया फाइनेंस अकाउंट के थ्रू, उन सबको देखेगी पब्लिक अकाउंट कमेटी और अपना व्यू पॉइंट देगी, ठीक है। फिर जो अप्रोप्रिएशन अकाउंट और जो ऑडिट रिपोर्ट फाइनेंस की कैग लेके आया है पब्लिक अकाउंट कमेटी के सामने, सबसे पहले तो पब्लिक अकाउंट कमेटी ये देखेगी कि क्या ये पैसा लीगली उसी हेड के लिए अवेलेबल था जिस हेड में उसको सैंक्शन किया गया था। तो बजट के दौरान अगर हेल्थ मिनिस्ट्री को कुछ पैसा एलोकेट किया गया तो वो हेल्थ मिनिस्ट्री में खत्म होना चाहिए, किसी और मिनिस्ट्री में नहीं जाना चाहिए, और अगर जा रहा है तो उसकी प्रायर परमिशन होनी चाहिए लोकसभा की। एक्सपेंडिचर प्रॉपर लॉ प्रोसीजर के हिसाब से हुआ, कोई रीअप्रोप्रिएशन हुआ है एक हेड से दूसरे हेड में या कुछ नया पैसा एलोकेट हुआ है तो उसकी परमिशन क्या अकॉर्डिंगली ली गई है। फिर भाई ये भी देखा जाएगा कि कुछ ऐसी पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग, अब देखिए पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग की जब बात आती है दोस्तों तो तीन ऑडिट रिपोर्ट पेश करता है कैग। एक होती है audit report on public undertakings. अब ये जो audit report on public undertakings होती है, ये वाली जो नीचे लिखी हुई है, ये कुछ स्पेसिफिक पब्लिक अंडरटेकिंग्स की ऑडिट करती है। तो कमिटी, देखिए तीन कमिटीज मैंने आपको बताई थी फाइनेंस में दोस्तों, public account committee, estimate committee और कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स। जो कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स है, तीसरे तरीके की जो फाइनेंशियल कमिटी है, उसके अंदर पहले से कुछ पब्लिक अंडरटेकिंग्स आते हैं जो उनका ऑडिट केवल कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग ही करेगी। तो तीन तरीके की फाइनेंशियल कमिटी बताई, हम यहाँ Public Accounts Committee की बात कर रहे हैं। एक है एस्टिमेट, एक है कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स। तो कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स में पहले से ही कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनका ऑडिट वो कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग ही करेगी। उनके अलावा मान लीजिए ऐसे कुछ पब्लिक सेक्टर ऑर्गेनाइजेशन बच जाते हैं जो कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग के अंदर नहीं आते हैं, उनका ऑडिट कौन करेगा? उनका ऑडिट करेगा कैग, और कैग की रिपोर्ट को एनालाइज कौन करेगा? एनालाइज करेगा Public Accounts Committee. तो Public Accounts Committee उन सारे ऑडिट रिपोर्ट्स का एनालिसिस करेगा उन ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड जिन ऑर्गेनाइजेशन का ऑडिट ऑब्वियसली बात है कमिटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स के अंदर नहीं आता है। और यहां ऑब्वियसली बात है उन ऑर्गेनाइजेशंस की बात हो रही है जो मेजॉरिटी गवर्नमेंट स्टेक होल्डरशिप के अंदर है, प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन इन कमिटी के अंदर नहीं आते। इन कमिटी के अंदर वही ऑर्गेनाइजेशन होंगे जो सरकार के कंट्रोल के अंदर होंगे। फिर कुछ ऑटोनॉमस और सेमी ऑटोनॉमस बॉडीज का भी जो रिपोर्ट है, ऑडिट रिपोर्ट कैग की, उसको स्क्रूटनाइज करता है Public Accounts Committee. फिर कैग की report with respect to audit of any receipt और to examine the account of stores and stocks, यानी सरकारी खर्चों में जो भी सामान आया, सरकारी खर्चे से जो भी सामान खरीदने के लिए पैसा निकला, इन सब का जो कैग ऑडिट करता है उसको भी Public Accounts Committee देखता है। और लोकसभा ने एक फाइनेंशियल ईयर में जितना पैसा एलोकेट किया था, अगर उससे ज्यादा पैसा खर्च हुआ है तो उसकी ऑडिटिंग भी कैग करेगा और उसके अंदर पूरा इंसाइट रखेगा Public Accounts Committee. तो ऑब्वियस सी बात है, इस बार कोरोना वायरस आया है, अभी कोरोना वायरस के चलते पैसा तो एक्स्ट्रा खत्म हुआ ही है बजट से, तो उसका कैग ऑडिट करेगा और ऑडिट करने के बाद उस रिपोर्ट को Public Accounts Committee भी देखेगा। तो एक तरीके का डबल चेक है, कैग तो चेक कर ही रहा है, साथ साथ Public Accounts Committee भी चेक कर रही है। तो सरकार अपनी मर्जी के हिसाब से मन मुताबिक कुछ भी नहीं कर सकती, कहीं ना कहीं चेक है। अब यहां पे जो Public Accounts Committee है उसको किसी फ्रेंड की जरूरत है, किसी एक ऐसे फ्रेंड की जो टेक्निकल ग्लिचेस उसको बचा सके, बता सके। तो ये टेक्निकल ग्लिचेस बताने वाला फ्रेंड है comptroller and auditor general of India. चूंकि बात दोस्तों ये है कि Public Accounts Committee में जो लोग बैठते हैं वो नेता हैं, दे आर पॉलिटिशियंस, वो टेक्नीशियंस नहीं है। तो उनको ये अकाउंट और फाइनेंस अकाउंट और अप्रोप्रिएशन अकाउंट समझ में ही नहीं आएंगे अगर उनके सामने रख दिए गए। तो उन अकाउंटों में क्या लिखा है ये इस Public Accounts Committee को बताएगा CAG. So basically comptroller and auditor general CAG, it acts as a guide, friend and philosopher of the Public Account Committee.
और अशोक चंदा साहब जो खुद कैग रह चुके हैं, उन्होंने देखिए क्या बोला है। Over a period of years the committee has entirely fulfilled the expectation that it should develop into a powerful force in the control of public expenditure. It may be claimed that the traditions established and conventions developed by Public Account Committee confers to the highest tradition of the parliamentary democracy. देखिए बड़ी तारीफ कर रहे हैं, कहने का मतलब यह है कि कैग जो रिपोर्ट लेके जाएगा इस कमेटी के सामने, ये कमेटी उस रिपोर्ट में सरकार से सवाल पूछेगी कि भाई तुम कर रहे हो तो कर क्या रहे हो। और सरकार से सवाल पूछने का मैकेनिज्म सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि लोकसभा में वही लोग चुन के बैठे हैं जिनको लोगों ने चुना है, और उन्हीं लोगों के बीच में जिसकी मेजॉरिटी उन्होंने सरकार बनाई है। तो भाई अगर Public Accounts Committee के पास कोई गलती जाएगी तो उस गलती पे सवाल पूछा जाएगा सरकार से, और सरकार की जवाबदेही है, नहीं दोगे तो अगली बार इलेक्शन से उखाड़ बाहर फेंके जाओगे। लेकिन इस Public Accounts Committee में देखिए कुछ प्रॉब्लम भी है दोस्तों। Public Account Committee policy questions को टेकअप नहीं कर सकती। Public Accounts Committee ये तो देख सकती है कि भाई खर्चा फालतू तो नहीं हो रहा है, लेकिन पॉलिसी क्वेश्चंस यानी कि पॉलिसी क्वेश्चंस कब डिस्कस होंगे, जब उस मनी बिल को in form of budget pass कराया जा रहा होगा, तब भले आप पॉलिसी डिस्कस कर लो। एक बार पैसा खर्चा हो गया, पैसा खर्चा होने के बाद Public Accounts Committee में मैटर गया कैग के ऑडिट के बाद, तो अब पॉलिसी का क्या मतलब, अब तो पॉलिसी लग के इंप्लीमेंट होके उसके रिजल्ट भी आ गए। तो पॉलिसी इश्यूज में एक लिमिट से ज्यादा Public Accounts Committee कुछ नहीं कर पाती, ये इसकी बड़ी प्रॉब्लम है। दूसरा, ये पोस्टमार्टम करती है। पोस्टमार्टम मतलब आदमी मर चुका है, उसके बाद आप बॉडी, बॉडी को चीर फाड़ के देख रहे हो कि भाई क्या गड़बड़ थी बॉडी के अंदर, क्यों मरा ये। अब खर्चा हो चुका है, खर्चा कैसा हुआ, सही हुआ गलत हुआ, आप उसको चेक कर रहे हो। खर्चा होने से पहले आप चेक करो तो, तो बात है, खर्चा होने के बाद चेक करने का मतलब क्या है? खर्चा पहले चेक करते तो शायद आप कुछ कंट्रोल कर पाते। फिर भाई डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन में Public Accounts Committee किसी भी तरीके का इंटरफेरेंस नहीं करेगी। डे टू डे एडमिनिस्ट्रेशन में जो एग्जीक्यूटिव है, जो सरकार है, वो फ्री है, वो जो मर्जी आएगी करेगी, कोई उनको रोकेगा टोकेगा नहीं। ओके, जो भी recommendation finally Public Accounts Committee देगी वो एडवाइजरी होगी, वो किसी भी तरीके से बाउंडिंग नहीं है सरकार के पीछे, बाइंडिंग नहीं है। ये मैं आपको पहले बता चुका हूं कि भाई कैग जो भी सजेशंस देता है वो बाइंडिंग नहीं है सरकार के ऊपर, और Public Accounts Committee जो भी सजेशंस देगी वो भी बाइंडिंग नहीं है, एडवाइजरी है। लेकिन इनका क्या इफेक्ट पड़ता है देश के लोगों पे, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। और मान लीजिए कि Public Accounts Committee को कैग की ऑडिट रिपोर्ट में पता चलता है कि जो सरकार ने खर्चा किया है वो गलत है, that is wrong, उस केस में सरकार को खर्चा करने से मना करने की ताकत नहीं है Public Accounts Committee के पास। Public Accounts Committee सरकार से सवाल पूछ सकती है कि आपने जो किया है क्यों किया, गलत किया, बट रोक नहीं सकती है सरकार को खर्चा करने से। और Public Accounts Committee एक एग्जीक्यूटिव बॉडी नहीं है। एग्जीक्यूटिव बॉडी के पास एक ताकत होती है कि वो डायरेक्शंस इशू कर सकता है, लेकिन Public Accounts Committee के पास ऐसी कोई ताकत नहीं है। Public Accounts Committee बस स्टडी करेगा और स्टडी करने के बाद अपनी रिपोर्ट दे देगा, that's it, खत्म काम Public Accounts Committee का।